ये हैं Amazfit की स्मार्ट वाच, Amazfit Lite ये कैसे वर्क करती है, क्या कैस के फीचर से, कौन-कौन से इसमें सेंसर से इस वीडियो में हम आज आपको इनी सब बातों के बारे में बताने वाले है नमस्काल दोस्तों, आप देख रहे हैं Tech Gadgets तो सबसे पहले तो ये जो वाच है, इसमें सबसे ओपर ये 2.5D का ये ग्लास लगावा है, इसकी प्लास्टिक की बिल्ट है, इसकी जो जो strap है, rubberized material की बनी हुई है, काफी अच्छी इसकी quality है और एक और इसमें मजदार बात ही है, ये जो Amazfit है, ये एक तरह से लगबग MI का ही product है, Xiaomi के collaboration से ये Amazfit की स्मार्ट वाच बनी है इसमें पीछे ये sensor दिये हुए है, ये आपका charging का ये port है, ये आपका ये आपका charging के point है, ये charging आपका port है, इसको इसी port में लगा कर है आप इसको चार्ज कर पाएंगे, ये देखिए इसका charging port है, ये आपको अपनी watch को ये इस तरह से आपको इसमें ये set करना है, जैसी आप इसमें लगाएंगे, आप देख सकते हैं कि ये charge होनी start हो गई है तो ये काफी अच्छा है, ये charging deck इसमें dock दिया हुआ है इसके पीछे एक अच्छी quality का है, ये side में भी rubberize की finishing है, नीचे rubberize का material दिया हुआ है ताकि फिसलेना अच्छी stability के लिए, ये देखिए इस तरह से फिलाल हम इसको निकाल देते हैं तो ये हमारी watch है, काफी अच्छी इसकी build quality लग रही है, हलाकि पूरा plastic इसकी build है ये पीछे इसमें देखिए sensor दिया हुआ है, इसमें heart rate monitor भी है इसकी सबसे बड़ी बात है, जो इसकी battery जो है, जो company Amazfit जो claim करती है वो 45 days का claim करती है, लेकिन जो इसमें battery backup दिया है वो अराम से 30 से 35 दिन का बड़े अराम से, अगर आप high usage करेंगे तो बड़े अराम से 30 से 35 दिन का भी है आपको battery backup ये smart watch बड़े अराम से देने वाली है, ये इसकी काफी अच्छी बात है चलिए अब ये फेलाल कह रहा है कि open the app to pair, तो इसको हमें सबसे पहले application से pair करना पड़ेगा, इसको work कराने के लिए तो इसके लिए सबसे पहले हमें अपने mobile में application इस्टॉल करनी पड़ेगी, वो है MI Fit app, आप MI Fit app को open करेंगे want to turn Bluetooth on, हम इसको on कर देते हैं इसे plus पे हम निशान लगाए, प्लस पे क्लिक करेंगे, तो ये watch पे क्लिक करेंगा, एगरी करते हैं watch में आएगी, Amazfit, Bip और Bip Light हम इस पे क्लिक करेंगे, अब ये देखिए इस तरह से सर्चिंग चल रही है ये देखिए pair complete हो चुका है, ये इसमें आपके watch में इस तरह का ये option आएगे, इसमें आपको click कर देना है, click कर देना है आपको ये paired successfully, आपकी watch pair हो गई है, आपको activate करना है, ये देखिए, activated device successfully हमारी watch इसमें activated हो चुकी है ये देखिए हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी watch activate हो चुकी है, अभी हम इसको इस तरह से touch करेंगे तो बिलकुल भी work नहीं करेगी क्योंकि एक तरह से lock लगा हुआ है, हम इसको button को एक बार प्रेस करेंगे तो ये देखिए, अब हम समझ सकते हैं कि इसका ये lock खुल गया तो इसमें ये अलग-अलग options है, watch faces settings की है इसकी, ये देखिए, अलग-अलग watch face है, इसमें आपको अगर मान लिया ये वाला watch face आपको चाहिए, तो आपको इसको sync watch face पे click करेंगे, ये भी downloading चल रही है, अब ये sync हो रहा है, तो इस तरह से आप अपना मन पसंद कोई भी watch face इ इसमें अपनी MI, Amazfit smart watch में आप कर सकते हैं, देखिए, updating resources ये देखिए, हमने इसको ये update हो रहा है, इसके साथे साथ ये watch में भी notification आने start हो गई, कि updating resources, तो इस तरह से ये आपका, किसी भी तरह का ये जो इसमें options available है, watch faces के आप कोई भी इसमें अपने watch में इसको लगा सकते ह है, ये देखिए, ये watch face हमारा पूरी तरह से इसमें, हमारी watch में अब लगाया जा चुका है, इसमें set हो गया है, तो काफी अच्छा है, ये अलग-अलग तरह के watch faces हैं, आप जो मर्जी watch face इसमें आप activity से तरह से अपनी watch में आप कर सकते हैं, इसके लाव इसमें unlock screen का ये feature है, इसको भी आप set कर सकते हैं, incoming call को आपको feature चाहिए, कि आप अपने mobile में, अपनी smart watch में, आप incoming call का notification देखना चाहते हैं, वो भी इसमें आप on कर सकते हैं, हाला कि इसमें आप answer नहीं कर सकते हैं, आप alerts आपको इसमें चाहिए, तो जो भी आप इसमें आपके mobile में होंगी, वो लगबख Facebook है, WhatsApp है, जो भी है messages, आप सब की application, जो भी applications है, उन सब की notification आप अपनी smart watch में आप देख सकते हैं, ideal alert इसके अलावी काफ सार options है, find watch है, discoverable है, band location है, आपने इस watch को अपनी उल्टे हाफ में बांदा है, या फिस सीदे हाफ में बांदा है, उसके हसाब से एक्चली, ये heart rate monitor करने के लिए, उसके work करने के लिए इस तरह से इसमें दिया हुआ है, heart rate detection है, find phone ringtones है, run in background, shortcut settings, display settings, इस इसमें, click करके देख सकते हैं, इसी तरह से battery percentage भी आपके इसमें भी show हो रही है, कि आपकी battery, आपकी smart watch में कितने percent battery बची हुई है, ये आप बैकर के इसके बाद ये आपका heart rate monitor है, weight up का, ये लग बग जो भी दिखा रहा है, इसमें अलग अलग ये options है, ये heart rate आप को monitor इसमें साथ ये साथ आप application को अलग ये तरह से आप explore कर सकते हैं, कि application में क्या क्या है, इसके अलग हो आपको इसमें watch में दिखाते हैं, कि watch में और इसमें क्या क्या है, फिलाल हम आपको इसके watch के कुछ basic highlights बदायते हैं, इसका 2.5D का ये class है, इसमें always on आपकी display हाला कि display काफी कम बै इसमें नहीं हैं, जिस तरह से बाकी smart watches में होते हैं, इसी वज़े से इसकी battery backup जो है वो इतना अच्छा है, कि 3 ATM तक water resistant है, आप इसमें इसको बहन के आप swimming कर सकते हैं, बारिश में भीग जाए तो इसका कुछ भी खराब नहीं होगा, कोई issue नहीं है, touchscreen है, fitness band ही है, इसमें काफी अच्छा काफी धासू battery backup है, इसका Amazfit Lite smart watch का, इसको 30 meter तक आप पानी के अंदर डुबो के रखेंगे, तब भी ये water resistant है, up to 30 meters तक, इसमें lithium-ion की battery है, जो कि आपकी 2 घंटे में पूरी तरह से charge हो रहेगी, इसको आप Android के साथ भी, साथ इसाथ, iOS के साथ भी, दोनों ही तरह के software के साथ, आप इसको configure कर सकते हैं, इस Amazfit Lite smart watch को, इसका ये जो display है, ये जो आपकी screen है, वो लगभग, आपकी 1.28 inches की ये screen आपकी इसमें दी हुई है, काफी lightweight ये watch है, इसमें लगभग सिर्फ 32 gram का weight है, काफी lightweight है, आपको हाथ में पहन के महसूस नहीं होगा, कुछ भ भारी भरगम, कोई smart watch, कोई घड़ी पहनी है, काफी अच्छा है, इसका lightweight ये watch है, इसकी एक साल की guarantee दी हुई है, Amazfit ने चलिए, अब हम आपको इसकी features दिखाते हैं, कि ये किस तरह से work करती है, तो हमने इसको click किया, ये unlock हो गई है, इसके बाद ये status, ये देखी, इसमें आ इसके बाद ये activities में क्या कहा, इसमें outdoor running का इसमें option है, आपको अप्षिन है, cycling का option है, walking का option है, activity history इसमें आप देख सकते हैं, activity settings में इसमें आप कर सकते हैं, autopause, heart rate, alert इसमें, आपको कितने से, आपकी heart rate कितने से ऊपर जाए, तो ये आपको alert notification भेज़े, वह आपस में set कर सकत हैं, pace alert, distance alert ये भी समें आप इसमें कर सकते है, activity history में फिलाल तो more history है, हमने इसको भी setup किया है, walking इसमें आप click करेंगे, इसमें आप क्लिक करेंगे, ये इस तरह से count करना start कर देगा कि आप कितनी देर तक ट्रेड मिल पर रहे, कि इसको हम फिलाल end कर देते हैं, इसी तरह से outdoor running में भी ये सारे GPS के द्वारा ही ये काम करेगा, ये activities है, चेटर से activities तरह से weather case में notification आएंगी कि आज ये कितना weather है, कि इस तरह पिछले 2-3 दिन का इसा temperature है रहने वाला है, वो भी इसमें सब आ जाएगा, alarm इसमें आप सेट कर सकते हैं, इस तरह से इसमें click करेंगे तो ये चला जाएगा और वापस इसमें left, right slide करेंगे, तो वापस ये back का button एक तरह से ये है, आपने click किया और आपको back जाना है, तो आपको right slide इस तरह से करेंगे, तो ये back चला जाएगा, फिर next option इस तरह से आजाएगा, timer इसमें कर सकते हैं, ये back settings सापने इसमें भी आपको बताया ही था, कि इसमें क्या क्या है, settings भेगा कि आप watch face ये देख सकते हैं, इसमें फिलाल इसके अंदर ये watch faces हैं, जो भी watch face चाहें इसमें आप set कर सकते हैं, इसके अलावा भी आप application से भी इसमें अलग वाच Wash वेसा आप इसमें डाल सकते हैं वो भी इसमें आप लगा सकते हैं यह काफी सारे वाच व Spaß यह मने देखिया भी इसमें install किया था यह वाला वाच वेस अपनुंड की थ्रूफ तो काफी अच्छे काफी सारे watch faces है काफी अच्छा ये watch है हलकी फुलकी watch है कि भारी भरकम watch यह नहीं है अगर आप चाहते हैं कि इस watch को किसी दूसरे mobile से configure करें किसी दूसरे mobile के साथ आपको इस watch को set करना है तो आपको simple क्या करना है आपको settings पे जाना है settings पे जा करके आपको factory reset का यह button क्लिक करना है इसको click करने के बाद यह ok करेंगे तो वही same process यह off हो जाएगी और on होने के बाद same process आपको follow करना पड़ेगा जो भी हमने आपको वीडियो के starting में बताया था कि कि किस तरह से watch को आपको configure करना है दूसरे mobile से adjust कर सकते हैं तो काफी अच्छी है Amazfit की Amazfit light smart watch है इसमें sensors जो दिये हुए है वह आपको दिये हुए PPG optical heart rate sensor इसमें दिया हुआ है 3-axis acceleration sensor इसमें दिया हुआ है इसके साथ यह strap है इसको आप अगर change करना चाहें तो इसको इस तरह से आप इसको change भी कर सकते हैं इसको simple आप इसको left slide करना है इसको watch को इसकी strap को निकाल के अगर आप change करना चाहे तो step को निकाल के दूसरे steps में आप बड़े अराम से लगा सकते हैं इसके पीछे कुछ यह लिखा हुआ हुआ है design by uami इसका model number दिया हुआ हुआ है अगर आप एक ऐसी बात चाहरे हैं जो आपके daily use में आए आपके steps count करें आपका heart rate monitor करें daily routine में ज्यादा भारी भर कम ना हो आपके notification इसमें show होती रहे कि हाँ क्या notification आई है चाहे वो whatsapp की हो चाहे वो facebook की हो या फिर normal messaging हो आपको call पता चले कि हाँ किस की call आई है तो वो सारे features सारी activities आप अपनी Amazfit light smart watch से आप ट्रैक कर सकते हैं तो बस यही था तो आज हमने आपको बताया Amazfit की smart watch Amazfit light के बारे में इसके क्या-क्या features हैं कैसे यह work करती हैं क्या-कैस में खास्यते हैं अमे उबीद है यह वीडियो आपको अच्छे लगी होगी और आपके काम आएगी अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगी तो मैंसे वीडियो के लाइक कीजिए अपनी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मैंसे आपको सब्सक्राइब कीजिए आपका बहुत रहत धन्यवाद